बड़ी खबर क्यों तो हर्याना विधान सभा के बजट सत्र का आज तीस्ता दिन है आपको बता दे कि आज डबल सिटिंग में चलेगा विधान सभा सत्र बड़ी खबर आपको बता रहे हैं धन्यवाद प्रस्ताफ पास होनी तक कारेवाही चलेगी और ध्याना कश्षिन प्रस्ताफ पर भेच चाकी मांग की उमीद है बड़ी खबर आपको बता रहे हैं हंगामेदार हो सकती है सदन की कारेवाही तो हर्याना विधार सभा के बजट का आज तीसरा दिन है आज डबल सिटिंग में चलेगा विधार सभा का बजट सत्र आपको बता दें कि धन्यवाद प्रस्ताव पास होने तक ये पूरी कारेवाही चलेगी और ध्याना अकर्षिन प्रस्ताव पर चर्चा की भी मांग की उमीद है तो हंगामेदार हो सकती है सदं की कारेवाही साफतोर पर देखने को मिल सकता है विपक्ष भी कई मुद्दो पर हर्यानस सरकार को गहने की कोशुश करेगा डबल सिटिंग पर आज ये कारेवाई चलेगी धन्यवाद प्रस्ताव पास होने तक ये कारेवाही चलेगी ध्याना करश्यक प्रस्ताव पास होने की भी मान की उमीद की जा रही है बड़ी खबर आपको बता रहे हैं आज डबल सिटिंग में चुलेगा विधान सबा सत्र धन्यवाद प्रस्ताव पास होने तक की कारवाही चलेगी और साथ ही ध्याना करश्यक प्रस्ताफ पर चर्चा हीमान की उमीद भी है तो हंगामेदार हो सकती है सदन की कारेवाही बड़े खबर के साथ आपको बता रहे हैं हरियार विधानसुभा के बजट सत्र का आज तीसरा दिर अज जब सेटिंग में चुलेगा विधानसुभा का बजट सत्र हंगामेदार रहने के पूरे पूरे आसार हैं जिस तरीके से प्रस्ताफ को पास होने की जो है वो भी उमीद लगाए जा रही है अनिल कई प्रस्ताफ जो है वो इस बजट सत्र के दौरान जो है पास की जा सकते हैं अगर बात करें ध्याना कर्शिन प्रस्ताफ की तो जी अनिल आप तक वास पहुच पा रही है जी हाँ दुराईये प्रस्त दुराईये जी जी सरीके से हरियाना विधाल सभा बिल्जट सत्र का आज तीसरा दिन है कई प्रस्ताफ जो है पास की भी जा सकते हैं तो विपक्ष पूरी तरीके से घेर सकता है जी जी विपक्स है सरकार को इनने का पूरा प्रयास करेगा और आज जो है राजेपाल अविवासन पर सेच्चा होगी और हो सकता है कि मुख्ष मंतरी राजेपाल अविवासन पर अपना जवाब देखी जी एनल तमाम जानकारी देने के लिए आपको शुक्रिया